हलो दूस्तों मेरा नाम है बिनाय और आप लोग देखर हो बिनाय टेक तो मैं आज आप लोग को बताने जा रहा हूँ आप लोग DD कैसे बना सकते हो ओनलाइन में मैं आप लोग को फूल डिटेल में बताऊंगा तो वीडियो पूरा लास तक देखिएगा और आप लोग को पता चल जाएगा कैसे आप लोग इसली घर बेठे ओनलाइन डीडी बना सकते हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो हम लोग आ चुके हैं SBI का Net Banking का वेब पेज में तो यहां पर आप लोग को परसनल बैंकिंग के उपर क्लिक करना है और इधर आप लोग इन बटम पर क्लिक करना है और फिर कांटीनूर टू लोग इन बटम पर क्लिक करना है और फिर यूजरनेम और पासवर एंटर करके और फिर लोग इन बटम पर क्लिक करना है तो मैं यह डिटल भरने जारू हूं अभी और OTP जो है आपके रिष्टर मोबाइल नमर पर आया होगा उसको यहां पर एंटर करना है और मैं आपना एकांट में लोग इन हो चुका हूं यहां पर आपका डिटल रहेगा एकांट न आउटसाइड SBI, other payment or receipt, other request ठीक है तो यहां पर आप लोग को other payment or receipt section में आ जाना है और इधर आप लोग को issue demand draft के उपर क्लिक करना है और फिर इधर आप लोग को profile password enter करना है और फिर submit button पे क्लिक करना है तो यहां लोग आ चुके हैं demand draft section में और इधर आप लोग देख सकते हो demand draft limit अगर आप लोग limit change करना चाहते हो तो change limit के उपर क्लिक करके आप लोग limit भी set कर सकते हो ठीक है और यहां पर आपका account name saving type branch balance ठीक है और इधर आप लोग देख सकते हो selected account number और जो भी account होगा SBI में यहां पर select होगा अगर आपका पास multiple account है तो यहां पर आप लोग को select करना है ठ चुका है in favor of आप किसी को भी दे सकते हो जिसको आप लोग देना चाते हो select purpose जो भी है payment deposit जो भी यहां पर आप लोग set कर सकते हो तो मैं यहां पर deposit or investment के ओपर click कर रहा हूं और यह रहा मेरा branch code और branch name ठीक है और यहां पर जिसको आप लोग भेज रहे हो उसका branch code यहां पर रह है अगर आप लोग courier से लाना चाते हो तो यहां पर courier पर click कर सकते हो ठीक है और ध्यान रखना है अगर आप लोग emergency में बना रहे हो तो यहां पर collect in person ही से रहता है क्योंकि एक दिन दू दिन में आप लोग को मिल जाएगा यह demand draft लेकिन courier में अगर आप लोग करते हो तो time लगता है और साइथ 6-7 दिन लग जाएगा तो यह major difference है और अगर आपको कोई emergency नहीं है यहां पर courier में सेट कर सकते हो यह mode ठीक है अगर emergency है तो quality in person ही better रहता है ठीक और फिर summit बटम पर click कर देना है और आपका जो डीडी है वो बनके ready हो जाएगा ठीक है और यहां पर अगर आप लोग courier select करते हो तो demand drop जो है ओ आपके email ID में आ जाएगा for this 59 रुपीस चार्ज लिया जाएगा आपसे commission amount और अगर आप लोग collect in person option पर click करते हो यहां पर home branch को आप लोग को visit करना है during working hours ठीक है यहां पर आप लोग देख सकते हो दो courier charges for delivery of demand drop by courier is 50 plus GST ठीक है तो यहां पर यह charges लगने वाला है तो इस तरह आप लोग गिजली बना सकते हो online DD in SBI तो आगर आपके लिए यह वीडियो विस्पूल रहा प्लीस टू लाइक, share, comment and subscribe to my channel बिने टेक, thank you